क्या बोलूं यार मैं, क्या बोलूं, मतलब ये क्या टीम है, क्या टीम है यार ये। मतलब लिटरली पाकिस्तान के बारे में यही कहा जाता है कि आपको इस टीम से खेलते वक्त जीतने की कोशिश करनी ही नहीं है, क्योंकि ये टीम खुद कोई ना कोई तरीका ऐसा निकालेगी जिससे कि आप उस मैच को जीत जाएंगे। लिटरली किसी ने भी ये नहीं सोचा था कि ये मैच बांग्लादेश जीत सकती है। ड्रॉ को लेकर तो हर कोई कह रहा था कि यार ये मैच ड्रॉ हो सकता है, इस मैच में ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, ड्रॉ के लिए हर कोई कह रहा था, बट कोई ये नहीं कह रहा था कि भाई ये मैच बांग्लादेश जीत जाएगा। और अगर बांग्लादेश इस मैच को 10 विकेट से जीता है, वैसे मैं आपको बता दूं कोई भी टीम ने पाकिस्तान को अभी तक 10 विकेट से हराया नहीं है। अगर हम पाकिस्तान की बात कर लें, यूएई में जो इनके मैच हुए उनको भी इंक्लूड कर लें, तो किसी ने भी इनको इनके घर में इतने बुरी तरीके से नहीं हराया है। लेकिन बांग्लादेश ने ये काम किया और बांग्लादेश ने बाय the way Pakistan को ये पहली बार हराया। तो एक बार फिर से बांग्लादेश के लिए मैं मतलब मेरे को समझ में नहीं आ रहा यार कि इन लोगों ने क्या किया है यार, क्या सोचा है इन लोगों ने। मतलब थोड़ी बहुत भी अगर इनकी नज़रों में खुद के लिए इज्जत है तो तो कम से कम ये लोग कुछ सही कर लेंगे अगले मैच में, वरना मुझे नहीं लगता कि ये लोग बिल्कुल भी इस कंडीशन में है कि किसी भी तरीके से ये अपनी खुद की इज्जत किसी भी तरीके से रख पाएँ। कोई, कोई इनको मतलब नहीं है, कुछ इनको मतलब नहीं है। इनको बस लगता है कि यार हमको तो बस मतलब निकल जाना है यार, ठीक है ना, झेल लो। मतलब वो शान मसूद आके कहता है कि यार क्या बोलते हैं, पिच को रीड करने में हमसे थोड़ी सी गलती हो गई। मतलब कब तक पिच को कोसोगे, कब तक पिच को कोसोगे भाई? तुम फेल हुए टैक्टिकली, ये सोचो ना। डिक्लेरेशन फर्स्ट इनिंग में तुमने किया था, है ना, वो डिसीजन तुम्हारा खुद का था, पिच तब तो तुम्हारे फेवर में थी ना, तो तुमने तब कैसे ये सोच लिया कि यार मतलब तुम खेल रहे हो यार उस पिच के ऊपर, तुमने साढ़े चार सौ रन टांग दिए हैं उस पिच के ऊपर, एंड उसके बाद तुम ये चीज़ सोच रहे हो कि नहीं हमको पिच को पढ़ने में हमसे गलती हो गई। मतलब वो बाहर से आई हुई टीम तुम्हारे लिए मतलब ज़्यादा समझदार साबित हो गई है ना, मतलब तो यही हुआ लिटरली यार। इन लोगों को पता है कि इन लोगों को कि भाई हमको हमारे देश के लोगों का दिल कैसे तोड़ना है। सीरियसली इनको इसके अलावा और किसी चीज़ से मतलब नहीं। मतलब आप कुछ मत देखो, आप सिर्फ इस कार्ड को देखो। इस कार्ड में आपको फोर फोर्टी एट पे जब पाकिस्तान ने डिक्लेयर किया था आपको वो दिख रहा है। यहाँ पर अगर आप नज़र डालेंगे तो ये जो परसेंटेज दिख रहा है ना बांग्लादेश का थर्टीन परसेंट, ये बांग्लादेश की जीत का परसेंटेज है कि वो तेरह परसेंट चांसेस थे कि बांग्लादेश ये मैच जीत सकती है। ड्रॉ के चांसेस थे एट्टी फाइव परसेंट और पाकिस्तान इस मैच को जीतेगी उसके बाद चांसेस थे दो परसेंट। तो चलिए वो तो हम छोड़ ही देते हैं, बट बांग्लादेश ने उस तेरह परसेंट को हंड्रेड परसेंट में बदला है। तो आप एक बार ज़रा सोच के देखिए कि इस टीम ने कितने ज़बरदस्त एफर्ट्स लगाए हैं, ना सिर्फ बैटिंग से बल्कि बॉलिंग से, तब जाकर बांग्लादेश ने इस मैच को जीता है।
यहाँ पर अगर आप नज़र डालेंगे तो टीम्स रिकॉर्ड एट होम की अगर हम बात करें, इन टेस्ट लास्ट थ्री इयर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इंडिया है तीसरे नंबर पर, जिन्होंने तेरह मैचेस खेले हैं, तेरह में से आठ मैचेस इंडिया ने जीते हैं, दो मैच इंडिया ने हारे हैं और विनिंग परसेंटेज अराउंड सिक्सटी नाइन का रहा है। यहाँ पर सबसे अच्छा विनिंग परसेंटेज ऑस्ट्रेलिया का ही है, एटी का। आ, इसके अलावा अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान यहाँ नीचे है, श्रीलंका, बांग्लादेश, वेस्ट इंडीज़ से भी नीचे है। आठ टेस्ट मैच इन लोगों ने खेले हैं, जीता एक भी नहीं है, हारे चार हैं और ड्रॉ किए हैं चार। इसमें बल्कि अब एक और जुड़ गया है, नौ मैच हो चुके हैं अब इनके, जिनमें से ये पाँच हार चुके हैं। तो विनिंग परसेंटेज तो अभी तक इनका बना ही नहीं है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बारे में तो ये लोग क्या ही बात करेंगे, मतलब ये हालत है इन लोगों की। और, और थोड़ी बेशर्मी इनकी देखिए, शाहीन अफरीदी जो कि इनका सबसे प्राइम बॉलर है ना, प्राइम पेस बॉलर है, जिसके कि पूरी दुनिया थर-थर कांपती है, इन लोगों का ये कहना रहता है। शाहीन शाह अफरीदी को अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो बंदे ने अगस्त 2022 तक 800 ओवर फेंक कर निन्यानवे विकेट लिए थे, 24 का एवरेज था, 49 का स्ट्राइक रेट था। और उसके बाद आप देखिए, तब इंजरी हुई थी इसको एक, उसके बाद आप देखिए 182 ओवर फेंके हैं, 14 विकेट लिए हैं, 44 का एवरेज और 78 का स्ट्राइक रेट है। अब इस बंदे को आप एक स्ट्राइक बॉलर कहेंगे, लिटरली भारत के रणजी जो बॉलर्स होते हैं ना, उनका भी स्ट्राइक रेट इससे बेहतर ही रहता है। और ये स्टेडियम की हालत आप देख लो, ये स्टेडियम की हालत पाकिस्तान में तब है जब पाकिस्तान में टिकट को ऑलमोस्ट फ्री कर दिया गया है, ऑलमोस्ट फ्री। पहले तो खबर आई थी कि पंद्रह रुपए का कुछ टिकट बेच रहे हैं ये लोग, पर अब तो ऑलमोस्ट फ्री हो चुका है। और उसके बाद में ये हालत है पाकिस्तान के क्रिकेट स्टेडियम्स की, अब आप खुद ही सोच लीजिए। और मुझे लगता है कि शायद Pakistan cricket फैंस सही करते हैं जो इनके मैचेस देखने के लिए नहीं जा रहे हैं। उनको भी कहीं ना कहीं पता है कि भाई हमारी टीम किस बेगैरती के साथ में खेलेगी और इवेंचुअली हमको ही दुख होगा, तो हम क्यों ही स्टेडियम जाए अपना सर फुड़वाने के लिए। अब ये देखो, जो ये लोग कहते हैं ना, क्लेम करते हैं कि हमारे यहाँ तो गली गली में पेस बॉलर्स घूमते हैं, तो ये पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स हैं। आखिरी के तीन टेस्ट मैचेस में आप देखिए 77 ओवर्स इन लोगों ने फेंके हैं, सिर्फ एक विकेट लिया है और 320 का एवरेज रहा है। मतलब क्या करते हैं यार ये लोग। आ, टीम के पेसर्स के स्ट्राइक रेट के यहाँ पर एक आंकड़ा दिया गया है कि पेस बॉलर्स का स्ट्राइक रेट घर में कैसा रहा है। यहाँ पर आप इंडिया के बॉलर्स का स्ट्राइक रेट देखेंगे तो तेरह मैचों में इंडिया के बॉलर फास्ट बॉलर्स ने 62 विकेट्स लिए हैं, 26 का एवरेज रहा है और 45 का स्ट्राइक रेट है। ये तब रहा है जब इंडिया में जो मैचेस हुए थे उनमें स्पिनर्स ने डोमिनेट किया था, तब की मैं बात कर रहा हूँ, है ना। आ, वहीं अगर आप पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान ने नौ मैचेस में इकतालीस विकेट लिए इनके पेस बॉलर्स ने, 54 का एवरेज रहा और 91 का स्ट्राइक रेट रहा, मतलब हर नाइन्टी फर्स्ट बॉल पे जाकर विकेट लिया हर 15 ओवर। ये इनके ये इनके गली गली में घूमने वाले पेस बॉलर्स हैं। इनका जो वो है अजहर महमूद जो कोच है इनका, उसने बहुत सही बात कही। उसने लिटरली ये बात कही कि हम लोग स्पिनर फ्रेंडली विकेट बना सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं बना सकते, लेकिन हम सिर्फ इसीलिए नहीं बनाते क्योंकि हमें पता है कि हमारे पास ऐसे स्पिनर्स नहीं हैं जो हमारी विकेटों के ऊपर 20 विकेट ले सकें।
अब आप सोचो ना, जब एक कोच इस तरह की बातें आकर कहता है सामने, तो वो अपने आप में कितना ज़्यादा खुद को बेचारा महसूस कर रहा होगा कि यार हमारे पास होम एडवांटेज उठाने तक की ताकत नहीं है। वहाँ से मेहंदी हसन मिराज आता है और एक तरफा तरीके से इनकी टीम को उड़ा के चला जाता है और इनकी टीम के पास में कोई जवाब ही नहीं है। ये लोग लिटरली वहाँ पर बगले झाँक रहे थे कि भाई हमको कहीं से जवाब मिल जाए तो हम इन लोगों को जवाब दे दें। मतलब आप देखिए, शान मसूद, जो मसूद साहब इनके कप्तान हैं, चौदह रन बनाए सत्ताईस सैंतीस बॉलों में। बाबर आजम सेकंड इनिंग में भी जीरो के ऊपर ड्रॉप हुआ था, उसके बाद भी बंदे ने कितने रन बनाए, बाईस रन। अगर आप रिजवान की एक थोड़ी बहुत जो फाइटिंग वाली हाफ सेंचुरी थी उसको आप छोड़ दें तो इस टीम की तरफ से किसी ने हाथ ऊपर करके ये नहीं कहा कि भाई मैं खेलता हूँ, किसी ने नहीं। शाकिब ने तीन विकेट निकाल लिए, मेहंदी हसन मिराज ने आकर चार विकेट निकाल लिए, मतलब सात विकेट आपके दो बॉलर्स लेकर जा रहे हैं। तो आपको वाकई में समझना पड़ेगा कि यार आप अपने ही घर में नहीं क्रिकेट खेल पा रहे हैं। हालांकि बांग्लादेश भी भारत भी खेलने के लिए आने वाला है, तब देखेंगे वो कैसा अच्छा खेलते हैं। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान ने तो लिटरली मतलब बेइज्जती की इंतहा के क्रॉस कर दिया है यार। मुशफिकुर रहीम ने प्लेयर ऑफ द मैच बनने के बाद में जो अपना अवार्ड मनी था वो बांग्लादेश में आए बाढ़ पीड़ितों को डोनेट किया है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी सोचने वाली बात पाकिस्तान के लिए, क्योंकि बांग्लादेश ने यहाँ पर सारे बॉक्सेस को राइट टिक किया है। चाहे आप लिटन दास की बात कर लें, आप मेहंदी हसन मिराज की बात कर लें, आप मुशफिकुर रहीम की बात कर लें, एक एक बैट्समैन ने यहाँ पर अपना कंट्रीब्यूशन दिया था जब इनको ज़रूरत थी एक बेहतरीन फाइट की। मतलब मुशफिकुर रहीम ने डबल सेंचुरी मिस करी, उसके बारे में कोई बात तक नहीं करेगा, क्योंकि जिस तरीके का एफर्ट एक बांग्लादेश की टीम ने दिया है वो यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। इसके अलावा मेहंदी हसन मिराज ने तो एक बढ़िया पारी खेली थी, काउंटर अटैकिंग पारी थी बल्कि वो एक। आ, इसके अलावा जो मोमिनुल हक ने एक बढ़िया पारी खेली थी, शदनाम इस्लाम ने एक पारी खेली थी। इन सब ने एक जो कंट्रीब्यूशन दिया टीम के लिए, उसने बताया कि किस तरीके से आपको टीम को आगे लेकर जाना है। एंड पाकिस्तान तो शुरुआत से ही बैकफुट पे था। मतलब अगर हम फर्स्ट इनिंग की भी बात करें तो सोलह रन के ऊपर इनके तीन विकेट गिर चुके थे। जो तो अगर इनकी थोड़ी बहुत पार्टनरशिप नहीं हुई होती तो ये लोग फोर सिक्सटी एट का जो इन्होंने फोर फोर्टी एट का जो इन्होंने स्कोर खड़ा किया तब तक भी नहीं पहुंचते। तो डिक्लेरेशन जो आपका हुआ वो डिक्लेरेशन ही कहीं ना कहीं सरासर गलत था। इस बात को मानने में समस्या क्या है, इस बात को मानने में सबसे बड़ा इशू क्या है, ये बात सोचने वाली। क्योंकि जो भी कुछ चीज़ें हुई हैं वो कहीं ना कहीं गलत तो हुई हैं। आप घर पे हारे हैं और बुरी तरह हारे हैं, बॉब्जी द किंग कर लेगा, हम तो नंबर वन बॉलर हैं, हमारे पास तो पेस बैटरी इतनी तेज़ है। कहाँ गई भाई तुम्हारी पेस बैटरी? हवा निकल गई, बांग्लादेश के सामने हवा निकल गई लिटरली। वैसे चिंता करने की बात नहीं बॉब्जी द किंग के फैंस के लिए, क्योंकि नवंबर में आने वाली है जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज़, और उस सीरीज़ में आप देखेंगे जिम्बाब्वे की ताकत क्या है। जिम्बाब्वे वहां पर आपको अपनी ताकत दिखाएगा और फिर आप बोलेंगे कि भैया आप तो सेंचुरीज की झड़ी लगने वाली है, रनों की झड़ी लगने वाली है। हाँ, क्वालिटी टीम के खिलाफ अगर आप हमको खिलाओगे तो फिर ये पाकिस्तान की टीम भैया बिल्कुल नहीं खेल पाएगी, ये बात आप समझ लीजिए। लिटरली निहायत ही बेगैरतों वाली इन्होंने पारियां खेली हैं और जिस तरीके का इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है उसके बाद तो शायद ही कोई होगा इनके खुद के देश में जो इनको लानतें नहीं देगा।
एक टेस्ट मैच अभी बचा हुआ है, देखते हैं उसमें ये लोग क्या कमाल करके दिखाते हैं। कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपका इस बारे में क्या कुछ कहना है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।